Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो आपके एग्ज़ाम में आते ही हैं, जैसे हमारा है एक टॉपिक लिखा हुआ है मनोवैज्ञानिकों पर आधारित प्रश्न। कम से कम चार से पाँच नंबर आपके मनोवैज्ञानिकों पर आएंगे ही, मतलब सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन उनसे होता है। तो एक वीडियो हम पढ़ चुके हैं, दूसरा वीडियो है आपके लिए। अगर आप पिछले वीडियो को नहीं देखें, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और बहुत सारे वीडियोज़ हैं बाल विकास के, पर्यावरण अध्ययन के, हिंदी के, तो उनको भी आप देख सकते हैं बिना समय गवाए हुए। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। इस वीडियो में तीस प्रश्न हैं, लेकिन ऐसे तीस प्रश्न हैं जो मतलब ब्रह्मास्त्र हैं, जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे पियाजे, वाइगोत्सकी, कोहलबर्ग और थॉर्नडाइक के बारे में जो है तीस प्रश्न पढ़ेंगे। बहुत ही धांसू प्रश्न हैं और तैयार हो जाइए। अगर आपने अपनी तैयारी बाल विकास की पूरी कर ली है तो देखते हैं आप लोग कितने प्रश्न इसमें सही कर पाते हैं। पहला प्रश्न, जीन पियाजे कहाँ के निवासी थे? ये आपके जीन पियाजे महोदय हैं, लंदन, फ्रांस, स्विट्जरलैंड या यूएसए। तो जीन पियाजे आपके स्विट्जरलैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? स्विट्जरलैंड के। और थॉर्नडाइक अमेरिका के निवासी थे। अगला प्रश्न, संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाएं जीन पियाजे ने बताई? दो, चार, छः या तीन। तो जीन पियाजे महोदय ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएं बताई थी। पहली अवस्था बताई इंद्रिय जनित गामक अवस्था। कौन सी? इंद्रिय जनित गामक अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज, जो कि जन्म से दो वर्ष की थी। कितनी थी? जन्म से दो वर्ष की। दूसरी अवस्था बताए थे ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। कौन सी? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, जिसे प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं, जो दो से सात वर्ष की थी। तीसरी थी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, जो कि सात से ग्यारह वर्ष की थी, जिसे कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। चौथी अवस्था इन्होंने बताई औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जिसे फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। ये ग्यारह वर्ष से अधिक की अवस्था या इसे ग्यारह से चौदह वर्ष की अवस्था भी माना जाता है। ये पॉइंट्स आपको ध्यान रहने चाहिए। अगला प्रश्न है, इंद्रिय जनित गामक अवस्था का समय कितना होता है? जन्म से दो वर्ष का, दो से ग्यारह वर्ष का, सात से ग्यारह वर्ष का, या इनमें से कोई नहीं। तो सेंसरी मोटर स्टेज का जो समय होता है ये जन्म से दो वर्ष का समय होता है। सेंसरी मोटर स्टेज में जो क्रियाएं होती हैं ये इंद्रियों पर आधारित होती हैं, ठीक है। बच्चा इसमें शारीरिक क्रियाएं करके सीखता है। वस्तु स्थायित्व का गुण जो है इंद्रिय जनित गामक अवस्था में पाया जाता है। वस्तु स्थायित्व का गुण क्या होता है कि किसी भी चीज़ का हमारे दिमाग पर छप जाना। जैसे कोई एक छोटा बच्चा हो, ठीक है, उसकी माँ उसे लाल रंग के खिलौने के साथ खिलाती है। बाई चांस उस खिलौने को जो है लाल रंग का जो खिलौना है वो कहीं जो है छिपा देती है, और बच्चे से कहती है, जाओ बेटा उसे ढूंढ करके ले आओ। तो बच्चा वही लाल खिलौना ढूंढ करके ले आता है, यानी वस्तु स्थायित्व मस्तिष्क में किसी वस्तु का छप जाना। अगला प्रश्न है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था किसे कहते हैं? मतलब समय क्या होता है? कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज का समय क्या होता है? ग्यारह से चौदह वर्ष, जन्म से दो वर्ष, सात से तेरह वर्ष या सात से ग्यारह वर्ष। अगर आपने मेरी बात को ध्यान से सुना होगा तो आपको पता होगा, पहली अवस्था थी इंद्रिय जनित गामक अवस्था, दूसरी थी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरी थी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, चौथी थी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो सात से ग्यारह वर्ष की अवस्था तीसरी होती है आपकी मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अगला प्रश्न है, वस्तु स्थायित्व का गुण किस अवस्था में पाया जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या इंद्रिय जनित गामक अवस्था। अभी मैंने आपको बताया था इसका क्या जवाब होगा, इंद्रिय जनित गामक अवस्था होगा। डी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, सजीवता का जो लक्षण होता है ये पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में आने लगता है। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन खुद करते हैं। बच्चे दुनिया के बारे में अपनी समझ का सृजन करते हैं। लिटिल साइंटिस्ट बच्चे होते हैं, यानी छोटे मन, छोटे वैज्ञानिक होते हैं बच्चे। ये किसने कहा है? पावलोव ने, स्किनर ने, रूसो ने या पियाजे ने? तो ये कहा है पियाजे महोदय ने। किसने कहा है? पियाजे महोदय ने कहा है। ठीक है, तो इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। देखिए, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में भाषा कौशल विकसित होने लगता है, सजीवता का लक्षण आने लगता है। ठीक है, अतार्किक चिंतन पाया जाता है इसमें। और विद्यालय प्रारंभ की अवस्था जो है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है। इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। और मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में जो है, जो बच्चा होता है वो मूर्त वस्तुओं पर आधारित चिंतन करने लगता है, सही अनुपात कर लेता है। ठीक है, पलटावी का गुण जो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में आ जाता है। इसमें आ जाता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में जो है पलटावी का गुण आ जाता है, मतलब किसी चीज़ को पलट लेना, वही होता है आपका पलटावी। और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में समस्या समाधान करने लगता है, बालक कार्य का कारण समझने लगता है। स्मरण और मनन औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में करता है, जो ग्यारह से पंद्रह वर्ष या ग्यारह वर्ष से अधिक की अवस्था होती है। ये काहे की बात है? ये सब पियाजे महोदय की बातें हैं। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताना है आपको। लिखा है, नैतिक विकास की अवस्था का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया? स्किनर, पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्सकी ने। तो नैतिक विकास का सिद्धांत जो है ये किसने दिया है? कोहलबर्ग ने दिया हुआ है। थर्ड ऑप्शन आपका सही होगा। इन पॉइंट्स को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए, एक पॉइंट आता है कि एक होता है प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना आत्मसातकरण होता है, ठीक है। और आत्मसातकरण प्रचलित योजनाओं में नवीन जानकारी जोड़ना आत्मसातकरण होता है, ये पियाजे से जुड़ा हुआ है। अगर बात करें समायोजन की, तो नवीन जानकारी शामिल करने के लिए वर्तमान स्कीमा में बदलाव समायोजन कहलाता है। स्कीमा क्या होता है? एक ऐसी मानसिक संरचना जिसका सामान्यीकरण किया जा सके, स्कीमा कहलाता है, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को आप लोग ध्यान रखिएगा, बाद में मत कहिएगा कि मैंने आपको बताया नहीं। बाकी अभी जब संविधान, सॉरी संविधान बता रहा हूँ, सिद्धांत की सीरीज चल रही है, पचास सिद्धांत की सीरीज, उसको जब बताऊंगा तो डिटेल से इनको बता दूंगा, तो कोई टेंशन नहीं रहेगी। अगला प्रश्न है, लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत में कौन सा स्तर नैतिकता की अनुपस्थिति को दर्शाता है? तो स्तर तीन, स्तर सेकंड, स्तर फर्स्ट या स्तर चौथा, क्या होगा इसका जवाब? बहुत ही आसान सा प्रश्न है ये। तो स्तर फर्स्ट जो होता है, देखिए इन्होंने नैतिकता के तीन स्तर बताए और तीन स्तरों को जो है छह अवस्थाओं में बांटा था। तीन स्तर और छह स्टेजेस बताई थी। पहला स्तर था इनका पूर्व परंपरागत स्तर। कौन सा था? पूर्व परंपरागत स्तर, जो कि चार से दस वर्ष का था, प्री कन्वेंशनल स्टेज, ठीक है। इसमें ये जो अवस्था, ये जो स्तर होती है ना, ये दो अवस्थाओं में बटा होता है, दंड और आज्ञाकारिता, दूसरा था अहंकार की अवस्था। तो पूर्व परंपरागत जो होता है ये दंड और आज्ञाकारिता पर आधारित होता है और इसमें नैतिकता का अभाव होता है, ठीक है। दूसरा आपका स्तर था परंपरागत स्तर, कन्वेंशनल स्टेज, जो कि दस से तेरह वर्ष का था, ठीक है। और इसे दो भागों में बांटा गया, प्रशंसा की अवस्था और सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था। तीसरा स्तर बताया गया पश्च परंपरागत स्तर, पास्ट कन्वेंशनल स्टेज, जो कि तेरह वर्ष से अधिक का था, ठीक है। इसको दो भागों में बांटा गया, एक भाग था सामाजिक समझौते की अवस्था, दूसरा था सार्वभौमिक नैतिक सिद्धांत। अगला प्रश्न है, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे चिंतन करते हैं अलग आयु में अलग तरीके से, अलग चरणों के समान तरीके से, संदर्भ के अनुसार, अभिभावकों द्वारा प्रदत्त नियमों के अनुसार। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताना है आपको क्या जवाब होगा इसका। तो ये होगा कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत के बारे में बच्चे अलग आयु में अलग तरीके से चिंतन करते हैं। आपका पहला ऑप्शन इसमें सही होगा, बिल्कुल सही बात है। अगला प्रश्न है, वाइगोत्सकी जो है कहाँ के निवासी थे? रूस के, लंदन के, स्विट्जरलैंड के या फ्रांस के? तो वाइगोत्सकी महोदय रूस के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? रूस के निवासी थे।
अगला है वाइगोत्सकी बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका बताते हैं? सामाजिक, नैतिक, अनुवांशिक या शारीरिक? तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है। वाइगोत्सकी बच्चों के सीखने में किसको जो है महत्व देते हैं? तो ये देते हैं किसको? समाज को, समाज को, संस्कृति को ये महत्व देते हैं, इसीलिए इनका पहला ऑप्शन सही होगा प्रश्न के अनुसार। ठीक है, वाइगोत्सकी रूसी मनोवैज्ञानिक थे। इनका जन्म अट्ठारह सौ छियानवे को हुआ था और इनकी मृत्यु 1934 में हुई थी। मतलब छोटी सी आयु में जो है इन्होंने ऐसा सिद्धांत दे दिया जो कि बहुत ही अच्छा था। इनके सिद्धांत को सोशल कल्चरल डेवलपमेंट थ्योरी भी कहा जाता है। ये कहते हैं बच्चे समाज और संस्कृति से सीखते हैं। ठीक है, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, स्केफोल्डिंग क्या होता है? समस्या समाधान करना, थोड़ी देर की सहायता, सहयोग की नैतिकता या आत्मसात करना। स्केफोल्डिंग होता है थोड़ी देर की सहायता। ठीक है, मतलब जब आपका काम पूरा हो जाए, जैसे जो छोटा सा बच्चा होता है उसे पहाड़े याद कराने हैं तो उसे एक योग्य टीचर या योग्य माता पिता उसे पहाड़े सिखा देते हैं। पहाड़े सीखने के बाद जो है जो उसको सहयोग दिया गया था वो वापस ले लिया जाता है। यही होता है स्केफोल्डिंग, थोड़ी देर की सहायता। या साइकिल चलाने में जब हम बच्चे को पीछे कैरियर पकड़ के सिखाते हैं या हैंडल पकड़ के, के सिखाते हैं, जब वो सीख जाता है तो हम उसे वो सहायता देना बंद कर लेते हैं, यानी थोड़ी देर की सहायता जो होती है स्केफोल्डिंग कहलाती है। लिखा या किसने कहा है भाषा और विचार स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं, बाद में आपस में मिल जाते हैं? पियाजे, एरिक्सन, वाइगोत्सकी या वाटसन। या किसने कहा? ये देखिए, ये कोहलबर्ग महोदय हैं, एकदम अच्छे से ये कोहलबर्ग हैं और ऊपर आपके जो थे वो वाइगोत्सकी थे, ये वाइगोत्सकी हैं। लिखा है, फिर से पढ़ लेते हैं, भाषा और विचार स्वतंत्र रूप से विकसित होते हैं, बाद में आपस में मिल जाते हैं। ये कहा है किसने? वाइगोत्सकी महोदय ने। ठीक है, भाषा और विचार बच्चों में स्वतंत्र रूप से आते हैं और इनर स्पीच यानी अंतःवाक उत्पन्न होने पर आपस में मिल जाते हैं। लिखा है, विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे भी बढ़ाते हैं। विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे बढ़ाते हैं। यह विचार किसका है? पियाजे, पावलोव, कोहलबर्ग या वाइगोत्सकी का? बताएं आप लोग क्या जवाब होगा इसका। तो इसका आंसर है वाइगोत्सकी महोदय। ये कहते हैं विचार न केवल भाषा को निर्धारित करते हैं बल्कि उसे आगे भी बढ़ाते हैं। अगला है वाइगोत्सकी ने वाइगोत्सकी ने अपने सिद्धांत में निम्नलिखित में से किस पहलू की उपेक्षा की है? ये आपके कौन है, कोई बताएगा? सामाजिक, सांस्कृतिक, जैविक या भाषाई? तो वाइगोत्सकी महोदय ने सामाजिक, सांस्कृतिक और भाषा को जो है क्या दिया है, महत्व दिया है। जैविक जैविक फैक्टर को महत्व नहीं दिया। जैविक को किसने दिया है? पियाजे महोदय ने। ये आपके फ्रायड महोदय हैं। कौन है? सिगमंड फ्रायड महोदय। इन्होंने मनोलैंगिक विकास का सिद्धांत दिया है, मनोविश्लेषण सिद्धांत दिया हुआ है। ठीक है, ध्यान रखिएगा।
अगला है, बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत किसने दिया? निम्नलिखित में से किसने दिया है? स्किनर, वाइगोत्सकी, जीन पियाजे या कोहलबर्ग। बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया हुआ है? बताना है आपको, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ये दिए हैं पियाजे महोदय। कौन दिए हैं? पियाजे महोदय। लिखा है थॉर्नडाइक कहाँ के निवासी थे? अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस और जर्मनी के। तो सभी को पता है थॉर्नडाइक महोदय यूएसए के निवासी थे। देखिए वाइगोत्सकी के संबंध में एक पॉइंट ध्यान रखिएगा कि ZPD ZPD zone of proximal development जो है, जिसे समीपस्थ विकास मंडल के नाम से भी जानते हैं, ये पॉइंट दिया था। और दिया था M K O, more knowledgeable other. ठीक है, ये पॉइंट्स आपको वाइगोत्सकी के बारे में याद रखने हैं। और कोहलबर्ग जो है नैतिकता के स्तर को या अवस्थाओं को कैसे निर्धारित करते थे, ये कहानियाँ सुना करके निर्धारित करते थे। ठीक है, कोहलबर्ग का जन्म 1927 में हुआ था और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी में हुई थी। ठीक है, ये एक अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे। कोहलबर्ग जो है क्या कहते हैं, कहानियाँ सुनाते थे, फिर उसी के आधार पर बच्चों से प्रश्न पूछ करके उनकी नैतिकता का निर्धारण करते थे। हाइनज की कहानी जो है एक बहुत ही फेमस कहानी है जो कोहलबर्ग सुनाते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। हाइनज की कहानी क्या थी, मतलब एक हाइनज नामक व्यक्ति होता है, उसकी बीवी की तबीयत खराब हो जाती है और वो उसे दिखाने के लिए ले जाता है, लेकिन दवाइयाँ मतलब डॉक्टर उसको दवाइयाँ लिखते हैं और दवाइयाँ काफ़ी महंगी होती हैं, तो मेडिकल स्टोर वाला कहता है भैया पैसे लाओ फिर जो है ले जाओ, लेकिन हाइनज के पास पैसे होते नहीं हैं। तो <clears throat> क्या करता है हाइनज जो है, हाइनज को जो है मतलब उसे भगा देता है कि पैसे हैं नहीं, क्या ले जाओगे। तो हाइनज क्या करता है, अपनी बीवी की जान बचाने के लिए मेडिकल स्टोर में रात में चोरी कर लेता है दवाइयों की। तो इसी ऐसे ही कहानी सुनाते हैं और उसी के आधार पर प्रश्न पूछे जाते हैं कि क्या चोरी करना सही है, क्या बीवी की जान बचाने के लिए क्या करना चाहिए, इसी प्रकार से प्रश्न पूछते हैं और व्यक्तित्व का निर्धारण करते हैं। तो ध्यान रखिएगा इन पॉइंट्स को। अगला है, सीखने के नियम किसने दिए थे? थॉर्नडाइक, पियाजे, स्किनर या रास। तो सीखने के नियम थॉर्नडाइक महोदय ने दिए थे। इन्होंने कुल आठ नियम बताए हैं। अभी प्रश्न इसी पर आधारित है। लिखा है सीखने के कुल नियम थॉर्नडाइक ने कितने बताए थे। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये मत पूछिए सोचिएगा कि मैं <clears throat> कुछ इधर उधर का पढ़ाता हूँ, ऐसा नहीं, हो ही नहीं सकता है कि मैं इधर उधर का पढ़ाऊँ। आज तक मैंने खुद नहीं पढ़ा है इधर उधर का, तो आपको क्यों पढ़ाऊँगा। तो देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि सीखने के कुल नियम थॉर्नडाइक ने कितने बताए थे? आठ नियम बताए थे। ठीक है, आठ में तीन थे आपके प्राथमिक और पाँच थे आपके गौण। तीन नियम कौन कौन से थे? तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम।
तत्परता के नियम में एक आता है कि घोड़े वाला उदाहरण आता है कि घोड़ा को जो है तालाब पर हम पानी पीने के लिए ले जाते हैं, लेकिन उसका मन जब होगा जब वो पानी पीने के लिए इच्छुक होगा। तो तत्परता का नियम कहता है बालक तभी सीखेगा जब वो इच्छुक होगा। प्रभाव का नियम होता है मतलब जो भी चीज़ जिस हिसाब से बच्चे को प्रभावित करेगी या किसी भी मनुष्य, स्त्री, जानवर को प्रभावित करेगी, वो उसी हिसाब से काम करेगा। अगर किसी काम को करने के लिए किसी व्यक्ति को दंड दिया जाता है तो वह उस काम को नहीं करेगा, ठीक है। और किसी काम को करने में संतोष मिलता है तो उस काम को करेगा, ठीक है। तो प्रभाव के नियम को दंड एवं पुरस्कार के नियम, सुख व दुख का नियम और संतोष व संतोष का नियम भी कहते हैं। अभ्यास का नियम क्या कहलाता है? अभ्यास का नियम ऐसा नियम होता है जिसमें अभ्यास करते रहेंगे तो वो चीज़ स्थायी बनी रहेगी, अभ्यास नहीं करेंगे तो उस चीज़ को भूल जाएंगे। यही होता है उपयोग का नियम, यानी किसी भी चीज़ का उपयोग करते रहेंगे, एक्सरसाइज करते रहेंगे तो हमें याद रहेगी। अनुपयोग का नियम अगर नहीं करेंगे तो हम भूल जाएंगे। तो अभ्यास के नियम को दो भागों में बांटा गया है। अब बात कर लेते हैं सीखने के गौण नियमों की, तो ये होते हैं पांच। कौन कौन से? बहुप्रतिक्रिया का नियम, दूसरा था आपका मनोवृत्ति का नियम, तीसरा था आपका आंशिक क्रिया का नियम, चौथा था आपका आत्मीकरण का नियम, पांचवा था संबंधित परिवर्तन का नियम। बहुप्रतिक्रिया का नियम मतलब एक चीज़ को सीखने के लिए बहुत सारी क्रियाएं करना। मनोवृत्ति का नियम यानी हमारा मन है तभी हम जो उस काम को करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। आंशिक क्रिया का नियम यानी कोई भी बड़ी पाठ्य वस्तु है या कोई भी बड़ा कुछ भी हो उसको अंशों में तोड़ करके याद करना आंशिक क्रिया का नियम। आत्मीकरण का नियम मतलब पहले सीख लेना फिर उसे दैनिक जीवन में उतार लेना, आत्मीकरण का नियम कहलाता है। संबंधित परिवर्तन का नियम मतलब परिस्थितियां बदल जाएं लेकिन रिएक्शन जो है वो सेम रहे, वो होता है संबंधित परिवर्तन का नियम। जैसे एक माँ है और उसका बेटा है तो प्रेम तो होगा ही ना, जब उसका मतलब जब एक माँ और एक बेटा उसके बीच में प्रेम रहेगा, ठीक है, लेकिन उसका बेटा नहीं है, उसके खिलौने हैं, तब भी क्या है उसकी माँ प्रेम ही करेगी, किससे? खिलौने से, अपने बच्चे के खिलौने से। तो मतलब संबंधित परिवर्तन का नियम ये बताता है कि सिचुएशंस तो बदल जाती हैं लेकिन जो क्रिया है, जो रिएक्शन है वो नहीं बदलेगा, ठीक है। तो इन पॉइंट्स को ध्यान रखिएगा। अगला है प्राथमिक नियम सीखने का है, उद्देश्य का नियम, परिपक्वता का नियम, तत्परता का नियम, आत्मीकरण का नियम। सभी को पता है तत्परता का नियम। प्राथमिक नियम सीखने के कितने हैं? चार, तीन, पाँच, छः। बिल्कुल सही जवाब है, तीन है। थॉर्नडाइक ने किस जानवर पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर। बिल्ली पर किया था, कुत्ते पर? बताओ भाई, चूहे पर या कबूतर पर? थॉर्नडाइक ने किस जानवर पर प्रयोग किया था? बिल्ली पर प्रयोग किया था भैया, बिल्ली पर, ठीक है। थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था, कुत्ते ने, कुत्ते ने थोड़ी प्रयोग किया था या बिल्ली ने थोड़ी किया था। थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर और कुत्ते पर पावलोव ने, चूहे पर स्किनर, चूहे पर जो है और कबूतर पर स्किनर ने प्रयोग किया था। 1938 में चूहे पर, 1943 में कबूतर पर प्रयोग किया गया था। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न है, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसे कहते हैं? देखिए ये किसे कहते हैं? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत को कहते हैं, एसआर थ्योरी को कहते हैं, संबंधवाद के सिद्धांत को कहा जाता है। ये किसने दिया है? थॉर्नडाइक ने दिया हुआ है।
एस आर थ्योरी किसकी है? स्किनर, थॉर्नडाइक, रूसो या पावलोव की? तो एस आर थ्योरी जो है ये थॉर्नडाइक महोदय की है। बी ऑप्शन आपका सही होगा। बिना समय गवाए अपनी तैयारी करते रहें। लिखा है, कथन है प्रयास व त्रुटि में किसी कार्य को करने के लिए अनेक प्रयत्न करते हैं जिनमें अधिकांशतः गलत होते हैं। प्रयास व त्रुटि में किसी कार्य को करने के लिए अनेक प्रयत्न करने पड़ते हैं जिसमें अधिकांशतः गलत होते हैं। किसने कहा? रास, स्किनर, पावलोव या वुडवर्थ ने? बताएं क्या होगा इसका जवाब। क्या है इसका जवाब भाई? तो ये कहा है, देखिए प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत तो दिया है थॉर्नडाइक महोदय ने, लेकिन ये बात किसी और ने कही है और ये हैं आपके वुडवर्थ महोदय। अगला है गौण नियम सीखने का है, तत्परता का नियम, बहुप्रतिक्रिया का नियम, प्रभाव का नियम या प्रयोग का नियम। तो गौण नियम है बहुप्रतिक्रिया का नियम। कौन कौन से नियम है गौण नियम? बहुप्रतिक्रिया का नियम, मनोवृत्ति का नियम, मानसिक क्रिया का नियम, आंतरिक का नियम और संबंधित परिवर्तन का नियम। इंग्लिश में बहुप्रतिक्रिया के नियम को लॉ ऑफ मल्टीपल रिस्पांस, मनोवृत्ति के नियम को लॉ ऑफ डिस्पोजिशन, आंशिक क्रिया के नियम लॉ ऑफ पार्शियल एक्टिविटी, आत्मीकरण के नियम को लॉ ऑफ एसिमिलेशन और संबंधित परिवर्तन के नियम को लॉ ऑफ एसोसिएटिव शिफ्टिंग कहते हैं। अगला संबंधवाद का सिद्धांत निम्न में से कौन सा है? उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत, पुनर्बलन का सिद्धांत, आवश्यकता का सिद्धांत या सी आर थ्योरी। तो संबंधवाद का सिद्धांत दिया है उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत होता है। पुनर्बलन का सिद्धांत क्लार्क एल हल ने, आवश्यकता का सिद्धांत अब्राहम मास्लो ने, सी आर थ्योरी पावलोव ने दी हुई है। थॉर्नडाइक ने उद्दीपक के रूप में किसका प्रयोग किया? दाना, केला, मछली या अंगूर? तो थॉर्नडाइक ने उद्दीपक के रूप में मछली का प्रयोग किया था या कह सकते हैं मांस के टुकड़े का प्रयोग करा था। अगला प्रश्न है S O R theory, S मतलब स्टिमुलस, ओ मतलब ऑर्गेनिज्म, आर मतलब रिस्पांस। एस मतलब उद्दीपक, ठीक है, आर मतलब रिस्पांस होता है। तो एस ओ आर थ्योरी किसने दिया हुआ है? वुडवर्थ ने दिया हुआ है। किसने दिया है? वुडवर्थ ने। एस आर थ्योरी थॉर्नडाइक ने, आर एस थ्योरी स्किनर ने, सी आर थ्योरी पावलोव ने, एस ओ आर थ्योरी इसने दिया हुआ है। किसने? वुडवर्थ ने। दंड एवं पुरस्कार का नियम किसे कहते हैं? अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, तत्परता का नियम या अभिवृत्ति का नियम। तीसरा प्रश्न है हमारे इस वीडियो का, ठीक है, पिछले वीडियो नहीं देखे जरूर देखेगा, मजा आ जाएगी और गारंटी देता हूँ कुछ भी नहीं छूटेगा। दंड एवं पुरस्कार का नियम कहलाता है प्रभाव का नियम। कौन सा नियम? प्रभाव का नियम दंड एवं पुरस्कार का नियम कहलाता है। जो भी चीज़ हम पर जिस हिसाब से इफेक्ट डालेगी वो उसी हिसाब से काम करेगा। दंड एवं पुरस्कार का नियम, दुख व सुख का नियम, ठीक है, संतोष व असंतोष का नियम। तो ये होते हैं प्रभाव के नियम के उपनाम। तो आई थिंक आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर दें, शेयर कर दें, कर दें। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।